इस डिज़ाइन की अगर हम बात करें तो इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं एक मिडिल क्लास फैमिली का स्मॉल एरिया के अंदर best to best design. Front elevation की अगर बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके का आपका जो एलिवेशन रहेगा। इस वीडियो में मैं आपको घर का जो पूरा वॉक थ्रू करवाऊंगा, ओवरव्यू करवाऊंगा, जो इंटीरियर है इसका वो भी घर के अंदर मैं आपको चल के दिखाऊंगा। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखें। इसका जो फ्रंट लुक है वो भी मैं आपको कम्प्लीटली अभी दिखाने वाला हूँ। टॉप से बॉटम तक आप देख सकते हैं। इस तरीके का लुक रहेगा, मॉडर्न और लग्जरी स्टाइल में इसको बनाया गया है। इसके अगर स्पेस की हम बात करें, इसका जो स्पेस है फ्रंट से साढ़े सत्रह फीट चौड़ाई है इसकी, और जो इसकी गहराई है छब्बीस फीट तीन इंच है, यानी सवा छब्बीस। तो मैं अभी इसको फ़िलहाल सत्रह बाई छब्बीस के कैलकुलेशन में ले रहा हूँ। इसको जो व्यू है इसका वो आप देख ही चुके हैं। तो चलिए अब मैं इसके अंदर क्या-क्या हमने डिज़ाइन किया वो दिखा देता हूँ। पहले फ्रंट में जो शॉप रहेगी उसकी बात कर लेते हैं। इस एरिया में एक शॉप का डिज़ाइन किया गया है। इस तरीके की आपकी जो शॉप है वो बन जाएंगी, क्योंकि जो अमूमन क्या होता है, हमारा जो इंडिया है वो मिडिल क्लास फैमिली में ज़्यादा रहता है। तो अपना कारोबार चलाने के लिए घर में अगर आपके पास एक छोटी दुकान है तो उसमें आपका जो बजट है वो मेंटेन आप कर सकते हैं दुकान के माध्यम से। उसके बाद चलिए अंदर चलते हैं। अंदर सामने जाके देखेंगे तो बिल्कुल किचन रहेगी, बिल्कुल जो सीढ़ियाँ हैं उसके सामने जैसे आप घर के अंदर एंटर करते हैं बैक साइड में जो एक किचन रहेगी, मॉड्यूलर किचन आप बनवा सकते हैं इस तरीके से। और जो सामने का गेट है और यहीं से सीढ़ियाँ ऊपर जाएंगी। वॉश बेसिन रहेगा एक तरफ दुकान के जो पीछे है बिल्कुल यहाँ पे आपका टॉयलेट बाथरूम रहेगा। दोनों टाइप की सीट लगा सकते हैं, इंडियन और वेस्टर्न स्टाइल के आप दोनों इसमें सीट लगवा सकते हैं। शावर लगा सकते हैं। छोटा एरिया है बेशक है, लेकिन आपकी जो सारी चीज़ें हैं इसके अंदर एडजस्ट हो जाएंगी। इसके बाद मैं आपको चलिए पीछे का जो हमारा बेडरूम है, एक सिंगल बेडरूम है नीचे, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये बेडरूम है हमारा और इसके साइड में अलमारी है, बेड है। फ्रंट में आप टीवी लगा सकते हैं, जो बाथरूम की साइड वॉल है आपकी, यहाँ पे आपका जो टीवी लग जाएगा। तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ में अभी बेडरूम से बाहर ले चलता हूँ, जो ऊपर का जो पार्टीशन है हमारा वहाँ पे चलेंगे। एक बार पूरा बेडरूम का जो लुक है वो देख लें। छत इस टाइप की रहेगी उसके बाद ऊपर हमने जो है दो बेडरूम डिज़ाइन किए हैं, फ्रंट में और एक बैक साइड में। दोनों का जो स्पेस है अलग अलग रहेगा। तो यहाँ पे फ्रंट में पूरा जो ग्लास पैनल लगाया गया है लुक के लिए, जो ममटी है हमारी, इसको पूरा ऊपर तक ग्लास वर्क है। अभी मैं आपको ऊपर जो हमारा यहाँ से फर्स्ट फ्लोर स्टार्ट होता है वहाँ पे ले चलता हूँ। तो ये इस टाइप का रहेगा हमारा। पीछे आप देखें, पीछे भी बिल्कुल देखिए जो हमारी किचन है उसका सेटअप पूरा बिल्कुल सेम टू सेम रहेगा। नीचे जो पीछे का पार्टीशन है वहाँ पे बिल्कुल सेम रहेगा। जो वॉश बेसिन है फ्रंट का वो भी सेम रहेगा। यहाँ पे ऊपर जो टॉयलेट बाथरूम है, दोनों बेडरूम के साथ एक एक स्मॉल टॉयलेट बाथरूम अटैच कर दिए गए हैं। अभी मैं बेडरूम में आपको ले चलता हूँ। ये पीछे का बेडरूम है, ऊपर का मैं इसको दिखा देता हूँ आपको। और इस बेडरूम में आप देखेंगे दोनों साइड अलमारी आप बनवा सकती हैं बिल्कुल। और ये जो एक छोटी सामने की अलमारी, इसके बगल में ये जो दरवाज़ा देख रहे हैं, ये यहाँ से टॉयलेट बाथरूम है हमारा, छोटे साइज का है। मैं आपको अंदर चल के दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए टॉयलेट सीट लग जाएगी, ऊपर आपका शावर लग जाएगा एक साइड में। छोटा एरिया है लेकिन आपकी दोनों चीज़ें इसके अंदर आ जाएंगी। इसी तरीके से जो दूसरा बेडरूम है हमारा फ्रंट का, उसमें भी एक अटैच टॉयलेट बाथरूम हमने दिया है। तो देख लें इसको, मैं ले चलता हूँ अंदर। इस बेडरूम को देखें आप, छत का जो स्टाइल है नीचे और ऊपर हमने बिल्कुल सेम रखा है। यहाँ पे इसको देख लें, एक छोटा जो दरवाज़ा आपको दिखाई देगा पीछे की तरफ, इस ये टॉयलेट बाथरूम अटैच है इस रूम के साथ, जो कि पिछले बेडरूम में मैंने आपको दिखाया था। सेम साइज है, बिल्कुल कोई डिफरेंस नहीं इनमें। तो ये कंप्लीट हमारा रहेगा घर का डिज़ाइन सत्रह बाई छब्बीस के अंदर। सामने इस दीवार पर आप टीवी लगा सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद मैं बाहर का जो इसका व्यू है वो भी आपको दिखा देता हूँ। चलिए बालकनी में चलते हैं। बाहर की जो बालकनी है इस टाइप का आप देख सकते हैं, ये फ्रंट की बालकनी रहेगी। इसमें आप देखें ऊपर तक पूरा का पूरा ये रहेगा, जो कि मैं वीडियो के शुरुआत में दिखा चुका हूँ आपको।
ऊपर की आप बात देखें तो जो हमारी ममटी यानी सीढ़ियों के ऊपर का जो स्पेस है, यहाँ पे वाटर स्टोरेज के लिए टैंक रखने के लिए ऊपर जगह बना गई है, बनाई गई है, ताकि जो आपका टैंक है, देखिए प्लास्टिक का टैंक रख सकते हैं और जो गर्मी सर्दी के दिनों में आपका पानी गर्मी के दिनों में ज़्यादा गर्म ना हो, उसके लिए यहाँ पे सेफ्टी आप बना सकते हैं। इसके अंदर एक रूम जिससे आपके घर के जो लुक है वो भी बनेगी। और ऊपर छत पर जाने के लिए जो टॉप टेरेस है हमारा, वहाँ पर जाने के लिए यहाँ पे जाली दी गई है। इस जाली के नीचे आप सीढ़ी लगा के ऊपर आ सकते हैं। ये मूवेबल आपकी जाली लगवा सकते हैं यहाँ से। तो ये हमारा कंप्लीट डिज़ाइन था। आशा करता हूँ आपको हमारा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। और अगर आप भी हम हमारे से ऐसे डिज़ाइन बनवाना चाहते हैं उसके लिए आप हमारे WhatsApp नंबर पर किसी भी टाइम ट्वेंटी फोर सेवन सातों दिन चौबीसों घंटे मैसेज करके बात कर सकते हैं और डिज़ाइन बनवा सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। नमस्कार।